प्रिश्वत खोर पटवारी को विजिलेंस की टीम ने दबोच लिया टीम ने पटवारी को रंगे हाथों 8000 रुपे के रिश्वत के साथ गिरफतार किया रिश्वत जमीन के इंतकाल के नाम पर ली गई थी विजिलेंस टीम की गिरफ में आया ये शक्स वो रिश्वत खोर पटवारी है जिससे रंगे हाथों पकड़ा गया है दरसल गाउं खानक में दीपक कुमार पटवारी की जाखोद हिसार निवासी विनोध कुमार ने शिकायत की थी कि पटवारी उससे इंतकाल के बदले में 10,000 रुपे मांग रहा है विनोध कुमार की गाउं पंजोखरा में पांच एकड़ जमीन है जिसके इंतकाल के लिए पटवारी दीपक ने 10,000 रुपे की डिमांड की थी जिसमें 2,000 रुपे पहले और 8,000 रुपे आज देने की बात हुई इसके लिखे शिकायत विनोध कुमार ने विजलेंस भिवानी में की जिस पर आज विजलेंस भिवानी इंस्पेक्टर मुकेश कुमार के नितरतों में रेट करके 8,000 रुपे ओं समेत रंगे हाथ दीपक पटवारी को मौके पर ही पटवार घर खानक से गिरफ़तार कर लिया गया आगे की कारवाई जारी है विजलेंस इंस्पेक्टर मुकेश कुमार ने मामले का खुलासा करते हुए कहानी बयां की वह बताया कि जाद जारी है वे एक कम्प्लेरेंट आया था विनोध कुमार नाम का जो जगान गाओं का रहने वाला है उसने आके हमें सिकायत दी कि उसे इंतकाल करवाना है उसके फादर की डैथ के परशात और इंतकाल के अवज में जो सम्मधिर पटवारी है वो उससे पैसे की डिमांड कर रहा है जिसमें से 2,000 तो वो पहले दे चुका है और 8,000 की डिमांड उससे अब गी जा रही है तो वो सिकायत हमने दी उसने उसके सम्मध में कुछ रिकोर्ड हमें पेस किये तो हमने जो पटवारी को हो है राटन डीट इसमें पकड़ा है अभी इस पो अरेस्ट करके से पूस्तास की जारी है इसमें किसी और किसन लिपता तो नहीं है और जैसे आनुस अंदान के दुरान जो तथ्य सामने आएगे उसके नुगूप करवाई की जाएगी